नमस्कार साथियों, मैं yogesh joshi और इस वीडियो में हम rpsc assistant professor exam 2023 में आपके एक टॉपिक दिया गया है, मुगल-राजपूत प्रतिरोध। क्या है मुगल-राजपूत प्रतिरोध? Political resistance of Rajput against Mughal. ठीक है, ये टॉपिक दिया गया है तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो इस टॉपिक में आपके जो दिया गया है syllabus में वो है रावल रतन सिंह, ह्म्मीर देव चौहान, कान्हड़ देव, मालदेव और चंद्रसेन तथा राणा प्रताप। ठीक है, ये छह आपके टॉप syllabus में दिए गए हैं तो इन सभी को पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं रावल रतन सिंह। ठीक है, तो रावल रतन सिंह इन्होंने मेवाड़ पर शासन किया था कब से कब तक? 1302 से 1303 ईस्वी तक। ठीक है, रावल रतन सिंह ने मेवाड़ पर शासन किया 1302 से 1303 ईस्वी में। ठीक है, रावल रतन सिंह चित्तौड़ की गद्दी पर कब बैठे? तो वह 1302 ईस्वी में। रावल रतन सिंह चित्तौड़ की गद्दी पर बैठे 1302 ईस्वी में। ठीक है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग है गंभीरी तथा बेड़च नदियों के संगम पर स्थित है। तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग किन नदियों के संगम पर स्थित है? वह है गंभीरी तथा बेड़च नदियों के। ठीक है, अब ये कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया हुआ था। कुछ सेनापति है, ऐसे पूछा जाता है कि वो सेनापति कौन से शासक की सेना में थे थे। ठीक है, ये पूछा जाता है। ठीक है, तो गोरा और बादल, गोरा और बादल किसकी सेना में थे? वो थे रावल रतन सिंह की सेना में, चित्तौड़गढ़ में। ठीक है, जयमल पत, जयमल तथा पत्ता किसकी सेना में थे? वो थे उदय सिंह, चित्तौड़गढ़ में थे। ठीक है, और जेता व कुंपा पूछा जाता है कि वो किसकी सेना में थे? वो थे मालदेव की सेना में, जो कि मारवाड़ के राजा थे मालदेव। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण कब किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था 1303 ईस्वी में। ठीक है, तो अलाउद्दीन खिलजी के राजस्थान में आक्रमणों के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो अलाउद्दीन खिलजी ने 1301 में तो कहाँ आक्रमण किया? रणथंभौर पे। 1303 में आक्रमण किया चित्तौड़ में, 1308 में सिवाना और 1311 में जालोर पर आक्रमण किया। ठीक है, तो 1301 में तो क्या हो गया? रणथंभौर, 1303 में हो गया चित्तौड़, 1308 में हो गया सिवाना और 1311 में जालोर। ठीक है, तो रणथंभौर, चित्तौड़, सिवाना और जालोर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कि चित्तौड़ का पहला साका, चित्तौड़गढ़ का पहला साका है ना किसके टाइम हुआ था? वो हुआ था रावल रतन सिंह के टाइम हुआ था। ठीक है, रावल रतन सिंह पर आक्रमण किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। ठीक है, तो चित्तौड़गढ़ का पहला साका हुआ था वो रावल रतन सिंह के टाइम हुआ था तेरह सौ कितनी ईस्वी में? 1303 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, उस टाइम अलाउद्दीन खिलजी ने रावल रतन सिंह पर आक्रमण किया था। ठीक है, ये तो आपसे पूछा गया है कि चित्तौड़गढ़ का पहला साका। ठीक है, अगर आपसे पूछा कि राजस्थान का पहला साका, तो राजस्थान का पहला साका हुआ था वो हुआ था रणथंभौर में। कब हुआ था? रणथंभौर में 1301 ईस्वी में। ठीक है, वो किसके टाइम हुआ था? रणथंभौर में हुआ था तेरह सौ एक ईस्वी में, वो अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट है कि विजय के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ का नाम क्या रखा, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो विजय प्राप्त करने के बाद चित्तौड़गढ़ का नाम रखा था उसने खिजराबाद, ठीक है, क्या रखा था? खिजराबाद। सिवाना का नाम रखा था खैराबाद, ठीक है। तो विजय को प्राप्त करने के बाद जो अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ का नाम रखा था खिजराबाद, ठीक है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है कि विजय को प्राप्त करने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ का नाम रखा था खिजराबाद, सिवाना का नाम उसने रखा था खैराबाद, ठीक है, और जालोर का नाम रखा था जलालाबाद, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन तो आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड एग्जाम में पूछा जा चुका है कि जालोर का नाम अलाउद्दीन खिलजी ने क्या रखा था, वो रखा था जलालाबाद, ठीक है। और चित्तौड़ का नाम रखा था खिजराबाद और सिवाना का नाम रखा था खैराबाद। ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछे जा चुके हैं बार बार। तो खिजराबाद नाम रखा था चित्तौड़ का और खैराबाद नाम रखा था सिवाना का रखा था, ठीक है। वो हम आगे देखते हैं। पद्मावत जो कि 1540 में लिखी गई, वो किसने लिखी थी? वो लिखी थी मलिक मोहम्मद जायसी। किसने लिखी थी? मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखी थी पद्मावत 1540 में। नेक्स्ट है कि मेवाड़ में है ना किनका शासन था? गुहिलों का शासन था, ठीक है। तो गुहिलों की कितनी दो शाखाएं थी, एक तो रावल शाखा और दूसरी राणा शाखा, ठीक है। मेवाड़ में गुहिलों का शासन था, गुहिलों की दो शाखाएं थी, एक तो रावल शाखा और दूसरी राणा शाखा, ठीक है। तो रावल शाखा के जो अंतिम शासक थे, तो रावल शाखा के अंतिम शासक कौन थे? वो थे रावल रतन सिंह। तो रावल रतन सिंह के बाद रावल शाखा क्या हो गई? समाप्त हो गई। और उसके बाद कौन सी शाखा चालू हुई थी? राणा शाखा, ठीक है। तो रावल शाखा के अंतिम शासक थे रावल रतन सिंह। नेक्स्ट है कि चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण के समय अलाउद्दीन खिलजी के साथ कौन सा इतिहासकार था, ठीक है। जब अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया था तो उसके साथ इतिहासकार था, उसका नाम था अमीर खुसरो। क्या था? अमीर खुसरो। नेक्स्ट है कि खजाइन उल फुतह ये किसने लिखी? ये लिखी अमीर खुसरो ने लिखा था, ठीक है। खजाइन उल फुतुह लिखा था अमीर खुसरो ने। इस पे क्या है? अलाउद्दीन खिलजी के चित्तौड़ पे आक्रमण का वर्णन है, ठीक है। जो खजाइन उल फुतुह में क्या है? अलाउद्दीन खिलजी के चित्तौड़ पर आक्रमण का वर्णन है। आगे देखते हैं हम हमीर देव चौहान, ठीक है। ये रावल रतन सिंह कंप्लीट हो गए, ठीक है। अब आगे देखते हैं हमीर देव चौहान। हमीर देव चौहान ने कब से कब तक शासन किया? बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक तक, ठीक है। बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक तक रणथंभौर में शासन किया। रावल रत हमीर सिंह के जो हमीर सिंह के जो पिता का नाम था जैत सिंह और दादा का नाम था बागभट्ट, ठीक है। हमीर हमीर ने दक्षिण के जो परमार शासक भोज को पराजित किया था, ठीक है। तो ऐसे कौन से शासक थे जिन्होंने दक्षिण के परमार शासक जो भोज थे उनको पराजित किया था? वो थे हमीर सिंह, ठीक है, रणथंभौर के राजा। नेक्स्ट है कि कोटीय जन यज्ञ किसने करवाया? तो वह है हमीर देव चौहान। कोटीय जन यज्ञ करवाया था हमीर देव चौहान, ये इंपॉर्टेंट है। कोटीय जन यज्ञ करवाया हमीर देव चौहान ने, ठीक है। नेक्स्ट है कि अलाउद्दीन खिलजी ने जब हमीर देव चौहान पर आक्रमण किया था उससे पहले जलालुद्दीन खिलजी ने भी आक्रमण किया था, ठीक है। उसने किया था बारह सौ इक्यानवे में आक्रमण किया था रणथंभौर पर, लेकिन वह क्या रहा था उस टाइम असफल रहा था, ठीक है। नेक्स्ट है कि किनको आश्रय देने के कारण अलाउद्दीन खिलजी हमीरदेव चौहान से नाराज हो गया, तो वह है मंगोल के शासक मुहम्मद शाह तथा केहब्रू, ठीक है। मंगोल के शासक जो मुहम्मद शाह और केहब्रू को जो हमीरदेव चौहान ने आश्रय दिया था, उसके कारण अलाउद्दीन खिलजी उनसे नाराज था, ठीक है। तो फिर वो नाराज था, तब फिर उसने क्या किया, बारह सौ निन्यानवे में अलाउद्दीन खिलजी ने किस सेनापति को रणथंभौर दुर्ग, दुर्ग पर आक्रमण करने के लिए भेजा, वो है उलुग खां तथा नुसरत खां, ठीक है। तो बारह सौ निन्यानवे में जो अलाउद्दीन खिलजी था उसने अपने दो सेनापति, एक का नाम था उलुग खां और दूसरे का नाम था नुसरत खां, इन दोनों को रणथंभौर पर आक्रमण करने के लिए भेजा। उसमें से जो नुसरत खां है ना, वो क्या हो गया, मारा गया। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो कौन सा सेनापति मारा गया था अलाउद्दीन खिलजी का, वो है नुसरत खां। नेक्स्ट है बारह सौ निन्यानवे में हमीर के सेनापति कौन थे, हमीर की तरफ से कौन थे, ठीक है। अलाउद्दीन की तरफ से तो थे उलुग खां और नुसरत खां, जिसमें से नुसरत खां मारा गया, जबकि हमीर की तरफ से थे धर्म सिंह तथा भीम सिंह, जिनमें से भीम सिंह की मृत्यु हो गई, ठीक है। नेक्स्ट है हम देखते हैं अलाउद्दीन को किन सेना नायकों ने रणथंभौर का गुप्त मार्ग की सूचना दी, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने प्रयास किया बहुत रणथंभौर को जीतने का, लेकिन वो जीत नहीं पा रहा था, ठीक है। तो फिर उसने एक चाल चली, उसने है ना रणथंभौर के जो दो सेनापति थे, एक का नाम था रणमल और दूसरा रतिपाल, उनको प्रलोभन देकर अपनी और कर लिया और इन दोनों सेनापतियों ने रणथंभौर के एक गुप्त मार्ग की सूचना अलाउद्दीन को दे दी। तो वो दो सेनापति कौन थे जिन्होंने गुप्त मार्ग की सूचना दी, वो थे रणमल तथा रतिपाल। नेक्स्ट देखते हैं कि हमीर की रानी जो रंग देवी है और उसकी पुत्री पद्मला, उन्होंने क्या किया था, जल जौहर किया था, ठीक है। तो ये जो जौहर था ना, हमीर की रानी रंग देवी और पुत्री पद्मला, इनका जो जौहर था वो राजस्थान का पहला जौहर कहलाता है, ठीक है। ये बात याद रखनी है कि राजस्थान का पहला जौहर कौन सा है, वो किया था हमीर की रानी रंग देवी और पुत्री पद्मला ने किया था, ठीक है। और कब किया था, तेरह सौ एक ईस्वी में किया था। और ये क्या था, एक प्रकार का जल जौहर था, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं रणथंभौर पर अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था तेरह सौ एक में। ये तो आपने सीरीज देखी थी, तेरह सौ एक में रणथंभौर, तेरह सौ तीन में कहा था चित्तौड़, तेरह सौ आठ में कहा था सिवाना और तेरह सौ ग्यारह में कहा था वह है जालोर, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं रणथंभौर युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी का साथ आने वाला इतिहासकार कौन था, तो अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ही उधर गया था कहाँ, चित्तौड़गढ़ में, और अमीर खुसरो कहाँ आया था, ये रणथंभौर में आया था। नेक्स्ट हम देखते हैं बत्तीस खंभों की छतरी कहाँ पे स्थित है, तो वह है रणथंभौर के दुर्ग में। कहाँ स्थित है, रणथंभौर के दुर्ग में। इसका निर्माण किसने कराया था, हमीर देव चौहान ने कराया था, ठीक है। बत्तीस खंभों की छतरी को क्या भी कहा जाता है, न्याय की छतरी कहा जाता है।
नेक्स्ट है कि हमीर ने अपनी पुत्री पद्मला के लिए एक पद्मला तालाब बनाया था जो कि रणथंभौर के दुर्ग में स्थित है। नेक्स्ट है कि बीजादित्य कवि ये किसके दरबार में था? वो था हमीर देव चौहान के दरबार में। बीजादित्य कवि किसके दरबार में था? हमीर देव चौहान के दरबार में। नेक्स्ट है कि हमीर की मृत्यु के बाद रणथंभौर के जो चौहान शासकों की शाखा क्या हो गई? समाप्त हो गई। हमीर की जब मृत्यु हो गई, अलाउद्दीन जो तेरह सौ एक में जो हुआ था शाखा, ठीक है, उस टाइम में ना हमीर देव चौहान की मृत्यु हो गई, उसके बाद रणथंभौर में चौहानों की शाखा क्या हो गई? समाप्त हो गई। नेक्स्ट है कि हमीर महाकाव्य किसने लिखा था? वो लिखा था नयनचंद सूरी ने, ठीक है, और हमीर रासो लिखा था वो है जोधराज, ठीक है। तो हमीर महाकाव्य तो नयनचंद सूरी ने और हमीर जो रासो है वो है किसने लिखा था? जोधराज ने, ठीक है। तो ये दो याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं, ठीक है। हमीर महाकाव्य नयनचंद सूरी और हमीर रासो लिखा था जोधराज ने, ठीक है। नेक्स्ट है कि रणथंभौर की कुंजी किसे कहा जाता था? तो वह जैन दुर्ग। जैन एक दुर्ग था, ठीक है, जिसे क्या कहा जाता था? रणथंभौर की कुंजी। मतलब इसको जैन दुर्ग को जीत लिया ना तो रणथंभौर को जीतना बहुत आसान हो जाता था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि हमीर ने कुल कितने युद्ध लड़े? सत्रह युद्ध लड़े थे, ठीक है, उसमें से सोलह युद्धों में वो विजय रहा था। हमीर देव चौहान ने किन किन शासकों को हराया था? वो है भीमरस शासक, जो कि भीमरस का शासक अर्जुन, थार का शासक भोज परमार, ठीक है, मेवाड़ का शासक समर सिंह, इन सभी को किसने हराया था? हमीर ने हराया था, ठीक है। अब हम देखते हैं राजस्थान का पहला जो जौहर था, पहला जौहर कब हुआ? वो हमीर की रानी रंगदेवी तथा पुत्री पद्मला ने किया था, ठीक है। तो हमीर की रानी रंगदेवी और पुत्री पद्मला, इन्होंने राजस्थान का पहला जौहर किया था। ये एक प्रकार का क्या था? जल जौहर था और ये हुआ था तेरह सौ एक ईस्वी में और ये हुआ था रणथंभौर के दुर्ग में हुआ था, ठीक है। ये हो गए हमीर देव चौहान। इसके बाद हम देखते हैं कान्हड़ देव चौहान, ठीक है। हमीर देव चौहान तो कहाँ के थे? रणथंभौर में, जबकि कान्हड़ देव चौहान थे वो थे जालोर के शासक थे, ठीक है, जालोर के सोनगरा चौहान थे। तो इन्होंने तेरह सौ पांच से तेरह सौ ग्यारह तक जालोर में शासन किया, ठीक है। तो उस टाइम जालोर की कुंजी किसे कहा जाता था? सिवाना दुर्ग को कहा जाता था। सिवाना दुर्ग को जालोर की कुंजी कहा जाता था, ठीक है। तो सिवाना के शासक थे उस टाइम सातल देव थे, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर आक्रमण करने से पहले कहाँ आक्रमण किया? सिवाना पर आक्रमण किया, सिवाना के सातल देव पर आक्रमण किया, ठीक है। तो एक सैनिक था जिसका नाम था भावला, ठीक है। भावले नामक सैनिक के विश्वासघात के कारण उसने क्या किया, अलाउद्दीन को गुप्त मार्ग की सूचना दे दी, जिसके कारण अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना दुर्ग को जीत लिया। तो सिवाना पर आक्रमण था तेरह सौ आठ में, ठीक है। तो फिर उसके बाद सिवाना जीतने के बाद वो कहाँ बढ़ा? जालोर में बढ़ा, ठीक है। तो अब हम कान्हड़ देव के कान्हड़ देव के बारे में देखते हैं कि कान्हड़ देव ने कब सिंहासन पर बैठा, वो तेरह सौ पांच में, ठीक है। कान्हड़ देव ने सोमनाथ मंदिर तोड़कर आ रही अलाउद्दीन की सेना को हराया था। तो मुख्य कारण जो अलाउद्दीन खिलजी का कान्हड़ देव पर आक्रमण करने का था वो क्या था कि उसने जो सोमनाथ मंदिर तोड़कर आ रही जो अलाउद्दीन की सेना थी उसको क्या किया था, हराया था, ठीक है। और उसके जो अलाउद्दीन का सेनापति था कौन सा, शम्स खां, उसको क्या कर दिया, बंदी बना लिया, ठीक है। अलाउद्दीन के सेनापति शम्स खां को क्या कर लिया, बंदी बना लिया। नेक्स्ट हम देखते हैं कि अलाउद्दीन का कौन सा सेना नायक कान्हड़ देव को समझा बुझाकर दिल्ली लेकर आया था, ठीक है। तो उस सेना नायक का नाम था एन उल मुल्क मुल्तानी, ठीक है। एन उल मुल्क मुल्तानी नाम का एक सेना नायक था जो कि अलाउद्दीन खिलजी का था। वो कान्हड़ देव को समझा बुझाकर दिल्ली लेकर आया। फिर दिल्ली में क्या किया अलाउद्दीन खिलजी ने ना अपने पुत्री फिरोजा का, ठीक है, विवाह प्रस्ताव कान्हड़ देव के पुत्र के साथ जो कि विरमदेव, उसके साथ विवाह का प्रस्ताव रखा, ठीक है। तो कान्हड़ देव ने वो विवाह का प्रस्ताव ठुकरा दिया। नेक्स्ट देखते हैं, तो इसके कारण अलाउद्दीन खिलजी और गुस्सा हो गया, ठीक है। तो उसने कब आक्रमण, उसने जो जालोर पर आक्रमण किया 1311 में, ठीक है। तो जालोर का एक था सेनापति दहिया सरदार बीका, ठीक है, उसने क्या कर दिया, विश्वासघात कर दिया, जिसके कारण जालोर पर किसका अधिकार हो गया, अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो गया, ठीक है। ये तो हो गए कान्हड़ देव, ठीक है। और नेक्स्ट है, अब हम देखते हैं मालदेव। मालदेव ने कब से कब तक शासन किया, 1531 से पंद्रह तक शासन किया। कहाँ किया, मारवाड़ में शासन किया, ठीक है। तो मारवाड़ के राठौड़ वंश से संबंधित थे। तो जो मालदेव की पत्नी कौन थी, उमादेव। उमादेव किस नाम से जानी जाती है, रूठी रानी के नाम से जानी जाती है, ठीक है। तो रूठी रानी कौन थी, तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। रूठी रानी का नाम क्या था, वो था उमादेव। और रूठी रानी का जैसलमेर की जो राजकुमारी थी उनका विवाह मालदेव के साथ हुआ था, ठीक है। तो अब हम आगे देखते हैं कि जो गिरी सुमेल का युद्ध है, गिरी सुमेल का युद्ध ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गिरी सुमेल का युद्ध किन किन के बीच में हुआ था, वो हुआ था शेरशाह सूरी तथा मालदेव, इन दोनों के बीच में हुआ था गिरी सुमेल का युद्ध। और गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ था, पंद्रह में हुआ था, ठीक है। शेरशाह सूरी और मालदेव के बीच में हुआ था पंद्रह में, ठीक है। गिरी सुमेल के युद्ध में कौन, चेता वो जेता व कुंपा शहीद हुए। जेता व कुंपा किससे थे संबंधित थे, मालदेव से। गोरा बादल रावल रतन सिंह से, ठीक है। और जयमल व पत्ता उदय सिंह से, ठीक है। किस युद्ध के बारे में शेरशाह ने यह कहा कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाह खो देता, क्योंकि उसने कहा था गिरी सुमेल के युद्ध में, क्योंकि जेता और गुपा ने बहुत वीरता से इसमें युद्ध किया था। नेक्स्ट है कि मालदेव ने खानवा के युद्ध में किसकी सहायता की थी, वो थी राणा सांगा की तरफ से लड़े थे, ठीक है। तो खानवा के युद्ध में महारा जो मालदेव है वो किसकी तरफ से लड़े थे, वो थे लड़े थे राणा सांगा की तरफ से। नेक्स्ट है रूठी रानी। रूठी रानी का नाम था उमादे, ठीक है। वो राव लूणकरण की बेटी थी, जैसलमेर के राव लूणकरण, ठीक है। वो किसी बात के कारण है ना मालदेव से रूठ गई और वो रूठ करके पूरी जिंदगी कहाँ तारागढ़ अजमेर के दुर्ग में रही थी, ठीक है। नेक्स्ट है कि मालदेव ने मेड़ता के वीरमदेव तथा बीकानेर के राव जैतसी को हराया था, ठीक है। मालदेव ने मेड़ता के वीरमदेव को और बीकानेर के राव जैतसी को हराया था। तो मालदेव ने कौन कौन से दुर्गों का निर्माण कराया? वो है पोखरण दुर्ग, मालकोट दुर्ग तथा सोजत दुर्ग। इन तीनों दुर्गों का निर्माण किसने कराया था? मालदेव ने करवाया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि हसमत वाला राजा किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है मालदेव को। हसमत वाला राजा कहा जाता है मालदेव को। मालदेव ने अपने जीवन में पूरे बावन युद्ध लड़े और उसमें उसमें से अब मालदेव को क्या कहा जाता है? हिंदू बादशाह की उपाधि भी दी जाती है। मालदेव को हिंदू बादशाह की उपाधि दी जाती है। नेक्स्ट है चंद्रसेन। चंद्रसेन ने पंद्रह में पंद्रह तक मारवाड़ पर राज किया, ठीक है। इनका जन्म हुआ 16 जुलाई 1541 में। कब हुआ? 16 जुलाई 1541 में हुआ। मालदेव के जो चंद्रसेन के पिता कौन थे? मालदेव। अभी मालदेव के बारे में पढ़ा था ना, वो थे चंद्रसेन के पिता और उनकी माता का नाम था स्वरूप देव, ठीक है। चंद्रसेन मालदेव के तीसरे पुत्र थे, तीसरे नंबर वाले पुत्र थे चंद्रसेन, ठीक है। तो मालदेव अपने दो बड़े पुत्रों से संतुष्ट नहीं थे, तो उन्होंने चंद्रसेन को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया, ठीक है। तो अकबर अकबर ने हुसैन कुली खां के नेतृत्व में जोधपुर पर सेना भेजी, ठीक है। तो वो मालदेव को मतलब माल मालदेव ने चंद्रसेन को सेनापति या शासक नियुक्त किया था, जिसके कारण क्या था, उसके दोनों बड़े भाई उससे नाराज हो गए थे और वो अकबर की शरण में चले गए। तो अकबर ने हुसैन कुली खां उसके नेतृत्व में जोधपुर के किले पर अधिकार करने के लिए सेना भेजी और जोधपुर पर अधिकार कर लिया, ठीक है। चंद्रसेन ने किसकी भाद्रा जून में शरण ली, ठीक है। तो चंद्रसेन ने उस टाइम किस कहाँ पे शरण ली थी? भाद्रा जून में शरण ली थी। नेक्स्ट है कि अकबर ने बीकानेर के राय सिंह को क्या किया, जोधपुर का अधिकारी नियुक्त किया। फिर जोधपुर जीत लिया उसने, तो क्या बीकानेर के राय सिंह को किसका, जोधपुर का अधिकारी नियुक्त किया। नेक्स्ट है कि चंद्रसेन की समाधि कहाँ पे स्थित है? वह है संचियाय, जो सारण के पहाड़ के पास स्थित है पाली में, ठीक है। तो चंद्रसेन की समाधि है संचियाय, सारण के पहाड़ पाली में स्थित है। भूला बिसरा राजा किसे कहा जाता है? चंद्रसेन को। महाराणा प्रताप का पुरोगामी किसे कहा जाता है? चंद्रसेन को कहा जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं चंद्रसेन की मृत्यु के बाद अकबर ने उनके बड़े भाई जो मोटा राजा उदय सिंह है उसे क्या बना दिया? जोधपुर का शासक बना दिया और उसकी पुत्री जिसका नाम था जगत गोसाई, उसका विवाह जहांगीर से कर दिया, ठीक है। तो चंद्रसेन की मृत्यु हो गई, उसके बाद में उसके बड़े भाई मोटा राजा उदय सिंह को जोधपुर का शासक नियुक्त किया गया और उसकी पुत्री जगत गोसाई का विवाह जहांगीर से कर दिया। नेक्स्ट है कि महाराणा मारवाड़ का महाराणा प्रताप किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है चंद्रसेन को, ठीक है। जिस तरह से महाराणा प्रताप ने अकबर से संघर्ष किया उसी तरह चंद्रसेन ने भी संघर्ष किया, तो अकबर का मारवाड़ का महाराणा प्रताप कहा जाता है चंद्रसेन को। नेक्स्ट है कि चंद्रसेन ने अपने चंद्रसेन ने शरण कहाँ ली थी? तो वो ली थी भाद्राजून तथा सिवाना में शरण ली थी चंद्रसेन ने। नेक्स्ट है कि सुखराज, देवीदास तथा सूजा, ये सब क्या थे? चंद्रसेन के साथी थे, ठीक है। नेक्स्ट है कि लास्ट टाइम में जो चंद्रसेन है उनके द्वारा लूटपाट किए जाने से मारवाड़ के लोग उनसे नाराज हो गए थे, ठीक है, सामंत लोग उनसे नाराज हो गए थे, ठीक। नेक्स्ट है कि महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप का जन्म, महाराणा प्रताप ने पंद्रह से पंद्रह तक, ठीक है, मेवाड़ पर शासन किया। उनका जन्म हुआ था 9 मई 1540 में। ये पूछा जाता है महाराणा प्रताप का जन्म कब हुआ था? 9 मई 1540 ईस्वी में हुआ था, कुंभलगढ़ के बादल महल में हुआ था, ठीक है। तो महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था कुंभलगढ़ में और हुआ था 9 मई 1540 में। महाराणा प्रताप की माता का नाम था जयवंताबाई, जो कि पाल, पाली के सोनगरा चौहानों की पुत्री थी। उनकी पत्नी का नाम था अजबदेव पवार। नेक्स्ट देखते हैं महाराणा प्रताप का राज तिलक कब हुआ था? वो था 28 फरवरी पंद्रह में, ठीक है। तो उस टाइम उनकी आयु थी बत्तीस वर्ष। महाराणा प्रताप का राज तिलक तो कहाँ हुआ? गोगुंदा में, ठीक है। और महाराणा प्रताप का जो जन्म हुआ था ना, वो कहाँ हुआ था? महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था वो हुआ था कुंभलगढ़ दुर्ग में। नेक्स्ट है अकबर का जो नागौर दरबार लगा था वो कब लगा था? पंद्रह में लगा था। अकबर ने महाराणा प्रताप पे उसको है ना अपनी अधिक अधीनता स्वीकार करने के लिए चार प्रतिनिधि मंडल भेजे थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कितने प्रतिनिधि मंडल पूछे भेजे थे? चार, ठीक है। उनका क्रम पूछा जाता है। सबसे पहले भेजा था जलाल खां, फिर मान सिंह, फिर भगवान दास, फिर टोडरमल, ठीक है। तो इसको ऐसे याद कर सकते हैं, जमा भगटो, ज से जलाल खां, मा से मानसिंह, भग से भगवान दास, ठीक है, और टो से टोडरमल। लास्ट में टोडरमल को भेजा। जलाल खान को भेजा था पंद्रह नौ नवंबर उन्नीस सौ क्या पंद्रह सौ बहत्तर में। मानसिंह को भेजा था जून उन्नीस सौ जून पंद्रह सौ तिहत्तर में। भगवान दास को भेजा था अक्टूबर पंद्रह सौ तिहत्तर में और टोडरमल को भेजा था दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में भेजा था, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि प्रताप को बंदी बनाने की योजना किस किले में बनाई गई थी? वो है मैगजीन या अकबर का दुर्ग जिसे कहा जाता है, अजमेर में स्थित है। इस मैगजीन या अकबर के दुर्ग को अंग्रेजों ने बाद में क्या बना लिया था? शस्त्रागार बना लिया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, कब हुआ था? 18 जून पंद्रह में। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 18 जून पंद्रह में। हल्दी घाटी के युद्ध में प्रताप की तरफ से जो सेनापति थे वो थे हकीम खां सूर और अकबर की तरफ से कौन था? आसफ खां। तो आसफ खां किसकी तरफ से था? अकबर की तरफ से, और प्रताप की तरफ से था हासे हकीम खां सूर, ठीक है। आसफ खां तो किसकी तरफ से था? अकबर की तरफ से, और हकीम खां सूर थे किसकी तरफ से? प्रताप की तरफ से थे, ठीक है, लड़े थे। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी के युद्ध में किस इतिहासकार ने भाग लिया था? वो था बदायूनी। तो ऐसे कौन से इतिहासकार थे जिन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध में युद्ध में भाग लिया था? वो थे बदायूनी। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी के युद्ध के बाद अकबर में तीन बार शाहबाज खां के नेतृत्व में से, सेना भेजी, एक बार अब्दुल रहीम खान खाना के नेतृत्व में भी सेना भेजी, लेकिन वो राणा प्रताप को पकड़ नहीं पाया, ठीक है। नेक्स्ट है कि दिवेर का युद्ध, दिवेर का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ बयासी में हुआ, ठीक है। तो ऐसे याद रख सकते हैं, द्वि द्वि में क्या आ रहा है? दो, तो इसमें भी क्या है? दो, ठीक है। पंद्रह सौ बयासी में हुआ दिवेर दिवेर का युद्ध, जिसमें महाराणा प्रताप की विजय हुई, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं महाराणा प्रताप ने चित्तौड़ तथा मांडल को छोड़कर लगभग सारा मेवाड़ वापस प्राप्त कर लिया। तो कौन कौन से स्थान? दो स्थान, एक तो चित्तौड़, दूसरा मांडल, इनको नहीं जीत पाए, बाकी पूरा का पूरा मेवाड़ उन्होंने वापस अपने अधिकार में ले लिया। कर्नल जेम्स टोड थे, उन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध को क्या कहा? मेवाड़ की थर्मोपली कहा था, ठीक है। थर्मोपली क्या है? एक युद्ध युद्ध हुआ था, ठीक है। तो उसमें क्या था, एक साइड कम सैनिक थे और एक साइड बहुत अधिक सैनिक थे, ठीक है। उसी तरह जो ये हल्दी घाटी का युद्ध था, इसमें महाराणा प्रताप की तरफ बहुत कम सैनिक थे, लेकिन अकबर की तरफ बहुत अधिक सैनिक थे, फिर भी महाराणा प्रताप ने बहुत वीरता से लड़ा, ठीक है, वीरता से लड़े थे। तो इसी उसी के कारण इसे क्या कहा जाता है? मेवाड़ का थर्मोपल्ली। दिवेर के युद्ध को क्या कहा? मेवाड़ का मैराथन कहा था, ठीक है। तो मेवाड़ का मैराथन दिवेर और मेवाड़ की थर्मोपल्ली हल्दी घाटी। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के जो सात कौन थे? झाला मन्ना, झाला बीता, राणा पुंजा, रामदास मेड़तिया, भीम सिंह डोडिया, ये सब किसके साथ थे? महाराणा प्रताप के साथ थे। हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप ने बहलोल खां को घोड़े समेत दो टुकड़ों में काट दिया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि दिवेर के युद्ध में मुगल सेनापति कौन था? वो था सुल्तान खां, ठीक है। प्रताप ने अपनी राजधानी किसे बनाया था? वो बनाया था चावंड को बनाया था, ठीक है। प्रताप ने राजधानी बनाया था चावंड को। नेक्स्ट है भामाशाह की हवेली चावंड में स्थित है। नेक्स्ट है कि विश्व वल्लभ वृक्ष आयुर्विज्ञान ग्रंथ, इसकी रचना किसने करवाई थी? वो करवाई थी राणा प्रताप ने करवाई थी। नेक्स्ट है कि संस्कृत के विद्वान चक्रपाणि मिश्र किसके दरबार में थे? वो थे राणा प्रताप के दरबार में। नेक्स्ट है कि निसारदी चित्रकार किसके दरबार में थे? वो भी राणा प्रताप के दरबार में थे। चावंड चित्रशैली का जन्म हुआ था कब? राणा प्रताप के शासनकाल में हुआ था। नेक्स्ट है हरिहर मंदिर कहाँ स्थित है? उदयपुर में स्थित है। शैव तथा वैष्णव दोनों को समर्पित है, ठीक है। ये इसका निर्माण भी कब हुआ? राणा प्रताप के शासनकाल में हुआ। नेक्स्ट है कि प्रताप ने कितने वर्षों तक शासन किया था? राणा प्रताप ने 25 वर्षों तक शासन किया था। राणा प्रताप के बचपन का नाम क्या था? वो था कीका। ये भी पूछा जा चुका है फ्रेश फर्स्ट ग्रेड में, ठीक है। हल्दी घाटी कहाँ पे स्थित है? वर्तमान में राजसमंद में स्थित है, ठीक है। और मेवाड़ का उद्धारक किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है भामाशाह को। नेक्स्ट है कि प्रताप ने अपनी राजधानी किसे बनाया था? एक तो चावंड को बनाया था और एक कुंभलगढ़ को भी बनाया था, ठीक है। तो दो दो ऑप्शन में से, ठीक है, एक तो चावंड भी है और एक कुंभलगढ़ भी है। नेक्स्ट है प्रताप की मृत्यु कब हुई? वो हुई थी 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे में। प्रताप की मृत्यु हुई 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे में। नेक्स्ट देखते हैं कि जो हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप का मुकुट किसने धारण किया, वो था झाला बीदा। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी युद्ध को जो खमनोर का युद्ध किसने कहा था, वो कहा था अबुल फजल ने। और हल्दी घाटी युद्ध को गोविंदा का युद्ध कहा था बदायूनी ने। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो। हम rpsc assistant professor का पूरा syllabus करेंगे, तो जो भी इस syllabus को पढ़ना चाहता है वो हमारे यूट्यूब चैनल से पढ़ सकता है। Thank you.